Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम लोग kiran publication का प्रैक्टिस सेट नंबर टू करेंगे, जो कि हम लोग स्टार्ट किए हैं पांच ऑप्शन वाले प्रैक्टिस सेट को। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 41 स्टार्ट करते हैं। आपको भी पता है वन से फोर्टी तक का मैथ और रीजनिंग का क्वेश्चन है, जिसमें हम लोग बस जीके और जीएस का क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 41 पे चलते हैं। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42 पर चलते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो हम लोग का क्या है, पहला फुलरीन, फ्लोरीन युक्त कार्बनिक योग यौगिक, तो ये क्या है हम लोग का गलत है। फुलरीन है जो कार्बन का तीसरा अपरूप है, तो इसमें फ्लोरीन युक्त कार्बनिक यौगिक नहीं होगा। नेक्स्ट क्या है हम लोग का, शुष्क बर्फ, तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हम लोग शुष्क बर्फ कहते हैं। केराटिन मानव चम्मच के बाहरी परत में पाया जाने वाला प्रोटीन, तो ये भी करेक्ट है, यानी हम लोग का ऑप्शन नंबर वन सुमेलित नहीं हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43 पर चलते हैं। स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है। स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु किसका है? लोहे और क्रोमियम का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, लोहा और chromium. Next question number 44 देखते हैं। लौंग है, लौंग क्या है? लौंग एक प्रकार का तना की गांठें हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number one. Next question number 45 पे चलते हैं हम लोग। निम्नलिखित ग्रहों को उनकी सूर्य से दूरी के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पर क्या है, सूर्य से बढ़ते क्रम में इसको क्या करना है, व्यवस्थित करना है। तो आकार और संरचना के आधार पर सौरमंडल के ग्रहों को दो भागों में बांटा जाता है। पहला आंतरिक ग्रह तथा दूसरा बाह्य ग्रह। चार आंतरिक ग्रह हम लोग का है बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। आकार में छोटा है परंतु इसका घनित घनत्व अधिक है। बाह्य ग्रह हम लोग का क्या आ जाता है, जिसका जो बड़ा होता है उसका घनत्व कम होता है। प्लूटो इसका अपवाद है, जिसका आकार छोटा परंतु घनत्व अधिक है। तो सूर्य से दूरी के आधार पर अगर ग्रहों को व्यवस्थित करेंगे तो क्या हो जाएगा, पहले पृथ्वी है, नेक्स्ट बृहस्पति हो जाएगा, फिर यूरेनस व प्लूटो। पहला क्या हो जाएगा हम लोग का, पृथ्वी, नेक्स्ट बृहस्पति, फिर यूरेनस, फिर प्लूटो। तो इसका ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं। इसका ऑप्शन नंबर वन हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 देखते हैं। निकट दृष्टि दोष को ठीक किया जाता है। निकट दृष्टि दोष को ठीक कैसे किया जाता है? अवतल लेंस प्रयुक्त करके उसको क्या किया जाता है, अवतल लेंस लगाकर उसका निकट दृष्टि दोष को ठीक किया जाता है। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन 47 पे।
माँ और शिशु के बीच गले लगाना या चूमना निम्न हार्मोन में किसके मोचन को प्रेरित करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नॉर एड्रेनालिन हार्मोन का। तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखते हैं। भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है। भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है हवा में चांदी के बर्तनों का काला होना, ये भी भौतिक परिवर्तन है। मोमबत्ती का चलना, ये भी भौतिक परिवर्तन है। यानी हम लोग का option number third correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन पे चलते हैं हम लोग। निम्नलिखित में कौन सा पोटेशियम अल्पता से संबंध है? किसमें है जो पोटेशियम की कमी होती है? तो निम्न रक्त चाप चाप वाले में पोटेशियम का अल्पता होती है, यानी option number two correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखते हैं। तब तक कोई प्रतिक्रिया नहीं होती जब भाप गुजरती है ऊपर से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन एल्युमिनियम के। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन देखते हैं। एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है। अमोनिया क्लोराइड का सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अमोनिया का क्लोराइड का क्या होता है? अपघटन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू पर चलते हैं। पर क्या है? दो सूची दिया गया है, उसको सही सुमेलित करना है। तो ऑप्शन नंबर वन है रेटिनॉल। तो रेटिनॉल किससे होता है? नेत्र सूख कर लाल होना। रेटिनॉल बीमारी में क्या होता है? नेत्र सूख कर लाल हो जाता है। टोकोफेरॉल, टोकोफेरॉल क्या होता है? बंध्यता, यानी कि ए का तीन बी का चार, साइनोकोबालामिन। तो इसका क्या हो जाएगा? घातक रक्तचाप, यानी ऑप्शन वन हो जाएगा। अब पीरिडॉक्सिन, पीरिडॉक्सिन क्या होता है? मा, मानसिक व्याधि, यानी हम लोग का आंसर क्या हो गया? तीन चार एक दो, यानी कि हम लोग का option number two correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री देखते हैं। डायनमो, डायनमो क्या है? यांत्रिक ऊर्जा को क्या करता है? वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, यानी ऑप्शन नंबर टू हम लोग का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर पर चलते हैं। भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन है। तो भारत में कौन सा ईंधन है जो प्रचुर मात्रा में उपस्थित है? तो हम लोग के यहाँ क्या है? थोरियम है जो बहुत ज़्यादा मात्रा में उपस्थित है। आकाश नीला लगता है क्योंकि लघु तरंग दीर्घ तरंगों की अपेक्षा वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकीर्णन होते हैं। यहाँ पर क्या होता है, जो हम लोग का वायलेट कलर है उसका तरंग दैर्ध्य क्या है, कम है, इसीलिए हम लोग का आकाश नीला दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 56 देखते हैं। अचार, जैम, जेली एवं चटनी बनाकर रखते समय फीफी और मर्तबान को पहले इसीलिए सुखाया जाता है क्योंकि नमी, वायु एवं ताप से पदार्थ फफूंदी आने का खतरा होता है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, जो कांच का जार होता है उसको सुखा कर रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55 देखते हैं। समसामयिक काल में चिपको आंदोलन को फिर से चलाने एवं पेड़ों को बचाने का श्रेय किसे जाता है? तो किसे जाता है? सुंदरलाल बहुगुणा को। 57 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री बहुगुणा को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58 देखते हैं। मधुमक्खी किस स्थिति में आठ अंक की तरह उड़ती है तथा वह साथी मधुमक्खी को क्या संदेश देना चाहती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, मकरंद पराग कहाँ है यह बताने के लिए, यानी कि पराग कहाँ से मिलेगा ये बताने के लिए वो आठ अंक की आकृति बनाकर उड़ते हैं जिससे वो अपने साथियों को सूचित कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59 देखते हैं। डॉली की माँ ने उसे बाजार से दूध लाने के लिए भेजा। उन्होंने उसे फिर पाश्चराइज्ड दूध ही लाने को कहा, क्यों? ऐसे दूध में बैक्टीरिया को पहले गर्मी तथा फिर अत्यधिक ठंडा करके मार दिया जाता है। बिल्कुल सही ऑप्शन है, हम लोग option number one correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण के समय पौधों का कौन सा भाग भोजन बनाने का कार्य करता है? तो प्रकाश संश्लेषण के समय कौन सा पौधे का अंग भोजन बनाने का काम करता है? पत्तियां, यानी option number C correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 61 देखते हैं। पत्तों में प्रकाश संश्लेषण के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का आदान प्रदान पौधे के भाग से होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, रंध्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 62 देखते हैं। ऐसा देखा गया है कि रेगिस्तान में पौधों की जड़ें बहुत पतली तथा बहुत लंबी होती है, क्योंकि पानी जमीन में काफ़ी गहराई में होने के कारण जड़ों को पानी तक पहुंचने के लिए ऐसा बनना पड़ता है। आप लोग को भी पता है कि रेगिस्तान में पानी बहुत अंदर में पाया जाता है, इसीलिए जड़ों को पानी तक पहुंचने के लिए उनको अपनी जड़ें लंबी करनी पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63 देखते हैं। मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में डैश वर्ष में शामिल किया गया। मौलिक कर्तव्य को 1976 में भारतीय संविधान में शामिल किया गया था। के नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64 देखते हैं। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना सरकार द्वारा बर्फ डैम में की गई थी।
तो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना सरकार द्वारा 1974 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 65 देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सी भारतीय रेलवे की सबसे पुरानी उत्पादन इकाई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number three, Chittaranjan locomotive works. Next question number sixty six देखते हैं। अनुच्छेद 239 संबंधित है। अनुच्छेद 239 है जो किससे संबंधित है? केंद्र शासित प्रदेशों को संविधान के भाग आठ के अनुच्छेद दो सौ उनचालीस से दो सौ इकतालीस को अंतर्गत रखा गया। इसमें प्रशासनीय व्यवस्था सुसंगत नहीं है। तो इसका ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर टू है जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, राष्ट्रपति द्वारा केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासन में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 67 देखते हैं हम लोग। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता पहले भारतीय कौन थे? रेमन मैग्सेसे पुरस्कार पहले भारतीय विजेता कौन थे? Vinoba Bhave. Next question number 68 देखते हैं। ऊर्ध्वपातन क्या है? ऊर्ध्वपातन किसी पदार्थ को ठोस से सीधे गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाता है, उसी को क्या कहा जाता है? ऊर्ध्वपातन। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान था। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? Al Biruni. Next question number seventy देखते हैं। योग दर्शन के प्रतिपादक हैं। योग दर्शन के प्रतिपादक कौन है? Patanjali. Next question number seventy one देखते हैं। सोमेश्वर श्रेणी का विस्तार बिहार के किस जिले में है? तो बिहार के पश्चिम चंपारण जिले में है सोमेश्वर श्रेणी का विस्तार। देव समाज के संस्थापक निम्न में से कौन था? देव समाज के संस्थापक कौन थे? शिव नारायण अग्निहोत्री। तो ऑप्शन नंबर थ्री हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री पर चलते हैं। बिहार का सबसे प्राचीन परियोजना है। बिहार का सबसे प्राचीन परियोजना क्या है? सोन परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर देखते हैं। कौटिल्य महामंत्री थे सम्राट। कौटिल्य महामंत्री कहाँ के सम्राट थे? चंद्रगुप्त मौर्य के। विष्णुगुप्त को ही हम लोग क्या कहते हैं? कौटिल्य। गुप्त काल में किसने आयु आयुर्विज्ञान विषयक रचना की थी? किसने की थी? सुश्रुत ने। तो हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा Sushruta. Next question number seventy six देखते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा 24 नवंबर 2021 को प्रकाशित राष्ट्रीय परिवार सर्वेक्षण के अनुसार बिहार के लिंग अनुपात में काफ़ी अच्छा सुधार हुआ है। यह 2015-16 में से बढ़कर 2020-22 में हो गया है। तो कितना हो गया है इसका? दस हज़ार बासठ और दस हज़ार, सॉरी, एक हज़ार बासठ और एक हज़ार नब्बे। Next question number seventy six, seventy seven देखते हैं। नमक सत्याग्रह के दौरान बिहार के लोगों ने नमक बनाने का साथ साथ सरकार के विरुद्ध किस कर का विरोध करने का विकल्प चुना था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, चौकीदारी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 78 देखते हैं। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में क्रियान्वित किया गया था? तो किसके शासन में क्रियान्वित किया गया था? लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 79 है, गुप्तकालीन रजत मुद्राओं को नाम दिया गया था, तो उसका क्या नाम दिया गया था? रूपक। गुप्तकालीन रजत मुद्राओं को रूपक कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 80 है, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस ग्रंथ से संकलित है? तो आनंद मठ से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 81 देखते हैं, अभिनव भारत का गठन किया था, अभिनव भारत का गठन कौन किए थे? B D Savarkar. Option number three है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 82 देखते हैं, निम्नलिखित में कौन एक सुमेलित है? तो चलिए इसको हम लोग देख लेते हैं। तो इसका नाम आंसर हो जाएगा Rafiq Zakaria, the man who divided India, इन्होंने लिखा था। तो आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा option number two. Next question number 83 देखते हैं, बिहार में गंगा नदी में दक्षिण दिशा में मिलने वाली नदियां कौन नहीं है? तो दक्षिण दिशा में कौन सी नदी है जो नहीं मिलती है बिहार में? तो यहाँ देखिए इसका ऑप्शन नंबर है जो महानंदा राइट आंसर हो जाएगा। महानंदा है जो क्या है, दक्षिण में नहीं मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 84 है, चंपारण का सत्याग्रह वर्ष कब हुआ था? तो चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? 1917 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 85 देखते हैं, गांधी जी ने जिस विदेशी पत्रकार को दांडी मार्च के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया था वह थे वेब मिलर। तो ऑप्शन नंबर टू हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 86 देखते हैं, ध्रुव की दादी आंवला, अमरूद, नींबू तथा संतरा आदि का सेवन नहीं करती है, जो कि विटामिन सी के उत्तम स्रोत है। अपेक्षित है कि उन्हें निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी या रोग होगा? तो विटामिन सी से होने वाला रोग कौन सा है? स्कर्वी, यानी ऑप्शन नंबर थ्री हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 87 देखते हैं, सोयाबीन, बादाम, पनीर, मटर एवं राजमा आदि से शरीर का विकास करने के लिए की प्राप्ति होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Vitamin. Option number three correct answer हो जाएगा। कार्बोहाइड्रेट किन गैसों के मिश्रण से तैयार होता है? तो कार्बोहाइड्रेट है जो किन गैसों के मिश्रण से तैयार होता है? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। ऑप्शन नंबर वन हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन एटी नाइन देखते हैं। प्राचीन काल में महलों एवं किलों में बावली बनी होती थी। बावली एक क्या होता था? सीढ़ीनुमा कुआं होता था, उसी को क्या कहा जाता था? बावली। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन्टी देखते हैं। मिट्टी के बर्तनों को बनाकर धूप में सुखाने के बाद आग में क्यों पकाया जाता है? क्यों पकाया जाता है? उन्हें पक्का बनाने के लिए आग में पकाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 91 देखते हैं। जल के शुद्धिकरण के लिए क्या जरूरी है? जल के शुद्धिकरण के लिए जल को उबालना चाहिए, जल को फिल्टर या छानना चाहिए, जल में क्लोरीन की गोलियां डालनी चाहिए। नेक्स्ट ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं। उपयुक्त में से एक से अधिक, यानी ऑप्शन नंबर फोर हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 92 देखते हैं। किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर प्रार्थना याचना तथा विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हम लोग का option number two Bal Gangadhar Tilak. Next question number 93 देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन 1946 का सदस्य नहीं था? तो कौन है जो कैबिनेट मिशन 1946 का सदस्य नहीं था? Lord Wavell. Next question number 94 देखते हैं हम लोग। 1940 में संचालित व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही कौन थे? तो प्रथम सत्याग्रही कौन थे? विनोबा भावे, यानी हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा option number three. Next question number 95 देखते हैं। निम्नलिखित में से क्या ऊर्जा का एक गैर पारंपरिक स्रोत है? तो ऊर्जा का एक गैर पारंपरिक स्रोत हम लोग का क्या हो जाएगा? पवन। ऑप्शन नंबर थ्री हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन चौरी चौरा कांड का वास्तविक तिथि है? तो इसका वास्तविक तिथि क्या है? चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस। फिर चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक साप्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का शुभारंभ किया था। यंग इंडिया का शुभारंभ क्या किया था? होम रूल पार्टी ने। तो हम लोग option number one correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 98 देखते हैं। अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद है तो उस विवाद को सौंपा जा सकता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, भारत के सर्वोच्च न्यायालय को।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 99 देखते हैं। भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता है। राज्यों को के मुख्यमंत्री की नियुक्ति करने का अधिकार है। जो भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार ये नहीं देता है कि वो राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति करे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग हंड्रेड पे चलते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदेशों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी आगे की व्याख्या की गई है। तो हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा मूल अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों एवं मौलिक कर्तव्यों के अध्यायों की। तो ऑप्शन नंबर थ्री हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 101 देखते हैं। भारतीय संविधान के लिए प्रथम संशोधन विधेयक है। भारतीय संविधान के लिए प्रथम संशोधक विधेयक है। तो कौन सा संशोधन विधेयक प्रथम था? 1951 में। तो हम लोग का option number two correct answer हो जाएगा 1951। निम्न में से कौन सा एक संवैधानिक संशोधन मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है? तो हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, चौवालीसवां संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 103 देखते हैं। सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार संविधान की किस सूची में उल्लेखित है? तो किस सूची में उल्लेखित है? सातवीं अनुसूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 104 देखते हैं। जोखिम भरे उद्योगों में बाल श्रम का उपयोग निषिद्ध किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक, यानी कि हम लोग का जो है चारों करेक्ट आंसर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 105 देखते हैं। निम्नलिखित प्रस्तावों में से किसका संवर्धित संबंध संघीय बजट से है? तो कौन सा होगा इसका आंसर? कटौती प्रस्ताव। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 106 देखते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, संविधान की धारा तीन सौ बावन। ये किससे है? आपात स्थिति की घोषणा के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 107 देखते हैं। काली मुद्रा क्या है? काली मुद्रा क्या है? यह अवैध आय है जिस पर आयकर नहीं दिया जाता, यानी कि अवैध आय है जिस पर कि क्या है, हम लोग इनकम टैक्स नहीं देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 108 देखते हैं। भारत में राज्यों के अवस्थापना सुधार के लिए ऋण एवं अनुदान निम्नलिखित में से किस एक संस्था द्वारा दिए गए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन हम लोग चलिए देखते हैं, इसका राइट आंसर क्या है? हाँ, विश्व बैंक। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 109 देखते हैं। भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में पदयायिनी भद्रकाली मंदिर में किया जाने वाला एक धार्मिक नृत्य स्वरूप है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केरल। केरल में है जो क्या है, भद्र पदयायिनी भद्रकालीन मंदिर में किया जाने वाला नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एक सौ एक दस देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक पारिस्थितिकी तंत्र पृथ्वी के सर्वाधिक क्षेत्र पर फैला हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा सामुद्रिक। क्या है यहाँ? समुद्र है जो सबसे ज़्यादा फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 111 देखते हैं। सूची एक और सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग किए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ इक्कीस का बर्लिन है जो सपरी में है, लाहौर है जो कहाँ पर है? रावी के नदी के किनारे है, न्यूयॉर्क है जो हडसन नदी के किनारे है और रोम है जो टाइबर नदी के किनारे है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 112 देखते हैं। लक्षद्वीप टापू अवस्थित है। लक्षद्वीप टापू है जो कहाँ अवस्थित है? दक्षिण पश्चिम भारत में। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संयुक्त राज्य अमेरिका में सिलिकॉन वैली अवस्थित है। सिलिकॉन वैली है जो कहाँ अवस्थित है? कैलिफोर्निया में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 104 देखते हैं। कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है वो हैं धौलाधार और पीर पंजाल के बीच है जो कुल्ली घाटी अवस्थित है। भारत में कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? कर्नाटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 116 देखते हैं। निम्नांकित नगरों में से कौन कर्क रेखा के निकटतम दूरी पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उज्जैन। ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 117 देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक ओजोन परत की क्षीणता के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो इसका विलायक के रूप में प्रयुक्त मेथेनॉल, क्लोरोफॉर्म ये भी है, ये भी होगा। नाइट्रस ऑक्साइड है जो नहीं है। ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा करेक्ट आंसर। भारत में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। सबसे ज़्यादा जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? शांत घाटी में। ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 119 पे चलते हैं। महिलाओं की एक पत्रिका वामबोधि की पत्रिका से संबंधित थे, वो किसके द्वारा लिखा गया था? देवेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा। निम्नलिखित में सही सुमेलित है, तो इसमें सही सुमेलित कौन सा है? गोगाबिल बक्सर गलत है, कम कांबर झील पक्षी अभ्यारण्य बेगूसराय, ये हम लोग का करेक्ट आंसर है। तो हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। तो आज का हम लोग का प्रैक्टिस सेट टू का खत्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.